हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आज की इस Video में। तो आज मैं आपको lining वाली कुर्ती की कटिंग के कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगी जो आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है और आपके बहुत ही काम भी आएंगे। तो आपका ज़्यादा टाइम ना लेते हुए हम आज की इस कुर्ती की कटिंग को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने लगभग ढाई मीटर ये कॉटन की lining ली है, जिसे मैंने धो के अच्छे से सुखा के फिर इसे स्ट्रेच किया। उसके बाद मैंने इसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठा लिया है। अब मैंने इसे इस तरीके से डबल फोल्ड करके भी रख लिया है। तो हमने इसे ऐसे डबल फोल्ड किया है, इससे हमारी कुर्ती की फ्रंट और बैक जो है ना वो एक साथ ही कट जाएगी। आपने भी lining को धो के स्ट्रेच करके फिर उसे प्रेस के साथ अच्छे से बिठाना है। अगर आप इस तरीके से lining की कटिंग करेंगे तो आपको lining की कुर्ती में कोई भी दिक्कत नहीं आएगी, बिल्कुल आपकी फिटिंग जो है ना वो बिल्कुल परफेक्ट आएगी। तो सबसे पहले ना हमने ऊपर एक सीधा मार्क कर लेना है इस तरीके से। ऐसे हमारी ये lining भी सीधी हो जाएगी और इसी पे हमारा तीरे का मार्क भी होगा। तो अब हमें सबसे पहले ना कुर्ती की लेंथ कितनी रखनी है उतनी हमें यहाँ पे ना lining पे मार्क कर लेनी है। तो ऐसे हमें ऊपर की तरफ इंची टेप को रखना है ऊपर वाली मार्किंग के ऊपर, और नीचे की तरफ कुर्ती की लेंथ को मार्क कर लेना है। मान लीजिए अगर आपको अपनी कुर्ती की लेंथ अड़तालीस इंच रखनी है तो आपको जो lining पे मार्क करना है ना वो आपको दो इंच कम करना है, यानी कि छियालीस इंच पे हम इसका मार्क करेंगे। ये जो lining होती है ना दो इंच छोटी होती है कुर्ती से। तो इस तरीके से lining पे हमने फोर्टी सिक्स इंचज़ को ना सीधा सीधा मार्क कर लेना है। तो ऐसे हमने लेंथ को सीधा सीधा मार्क कर लिया है। तो अब हमें यहाँ पे ना ऊपर से लगभग साढ़े सात इंच नीचे चेस्ट और आर्म होल के लिए मार्क करना है। तो ऐसे हम साढ़े सात इंच को ना सीधा सीधा मार्क कर लेंगे यहाँ पे। अगर आप lining वाली कुर्ती में शॉर्ट नेक या बैंड नेक रेडी कर रहे हैं, यानी कि कॉलर वाला नेक, तो आपको ये वाला मार्क जो है ना वो आठ इंच पे करना है। तो अब हमें ऊपर से ना पंद्रह इंच पे कमर के लिए सीधा सीधा ऐसे ही मार्क कर लेना है। तो इस तरीके से ऊपर की तरफ इंची टेप को रखेंगे और नीचे की तरफ पंद्रह इंच को सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो अब हमें नीचे हिप के लिए भी ऐसा ही मार्क करना है। ऊपर की तरफ ऐसे इंची टेप को रखेंगे और नीचे बाईस इंच पे ना इसे सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो ऐसे हमने चेस्ट, कमर और हिप के लिए मार्क कर लिया है। अब हमने इसका तीरा मार्क करना है, यानी कि शोल्डर। तो इस पे हमें बोट नेक रेडी करना है, तो उसके लिए हम इसका जो तीरा है ना वो साढ़े सात इंच मार्क करेंगे। तो जैसे मैंने आपको नॉर्मल कुर्ती में भी बताया हुआ है, अगर आपने बोट नेक रेडी करना है तो उसके लिए आपको जो शोल्डर का साइज़ है वो नाप करके लेना है। तो इसमें हमारा पंद्रह इंच आ रहा है, इसलिए मैंने यहाँ पे साढ़े सात इंच मार्क कर लिया। अगर हमने ऊपर साढ़े सात इंच मार्क किया है तो नीचे की तरफ हमें सात इंच मार्क करना है, ऊपर से आधा इंच कम। तो अब हमने नीचे वाले मार्क को ना ऊपर वाले मार्क से ऐसे मिला देना है। ये हो गया हमारे फ्रंट के आर्म होल के लिए मार्क। अब हमने यहाँ से लगभग डेढ़ इंच ज़्यादा ना बैक के आर्म होल के लिए मार्क करना है इस तरीके से। अब हमने ये वाले मार्क को भी ऊपर वाले मार्क से मिला देना है।
तो ऐसे हमारा ये बैक के आर्म होल के लिए भी मार्क हो गया है। अब हमने यहाँ से इसे गोलाई दे देनी है इस तरीके से। ये बैक के आर्म होल की होगी और ये फ्रंट के आर्म होल की। तो ऐसे हमारे ये दोनों आर्म होल मार्क हो चुके हैं। अब हमने यहाँ पे चेस्ट का मार्क करना है। तो यहाँ पे चेस्ट का रेडी साइज़ है हमारे पास चालीस इंच। तो चालीस को अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास यहाँ पे आंसर आएगा दस इंच। तो दस इंच को ना हमने इस तरीके से मार्क कर लेना है। चार से डिवाइड हमें इसलिए करना है क्योंकि हमने फैब्रिक को फोर साइड में फोल्ड करके रखा हुआ है। तो अब हमें यहाँ पे कमर का साइज़ मार्क करना है। तो कमर का जो रेडी साइज़ है वो है हमारे पास छत्तीस इंच। छत्तीस को अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा नौ इंच। तो नौ इंच को हम यहाँ पे ऐसे मार्क कर लेंगे। तो हिप का रेडी साइज़ है हमारे पास फोर्टी फोर इंचज़। फोर्टी फोर को अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे तो यहाँ पे हमारे पास आंसर आएगा ग्यारह इंच। तो ग्यारह इंच को ना हमने यहाँ पे ऐसे मार्क कर लेना है।
तो अब हमें हिप वाले मार्क को कमर वाले मार्क से और कमर वाले मार्क को ना ऊपर चेस्ट वाले मार्क से ऐसे मिला लेना है।
तो ऐसे ही हमें यहाँ से एक्स्ट्रा मार्जिन को भी मार्क कर लेना है, लगभग डेढ़ डेढ़ इंच। तो अब हमने नीचे की तरफ घेरे का मार्क करना है। तो इसका जो घेरा है ना वो दो इंच हमें हिप से ज़्यादा रखना है। अगर हमारे पास हिप का रेडी साइज़ था फोर्टी फोर तो हमें इसका घेरा जो है ना वो छियालीस इंच रेडी रखना है। तो यहाँ पे भी वैसे ही छियालीस इंच को हम फोर से डिवाइड करेंगे, हमारे पास आंसर आएगा साढ़े ग्यारह इंच। तो साढ़े ग्यारह को ना हमने ऐसे यहाँ पे मार्क कर लेना है। अब हमने घेरे वाले मार्क को ऊपर हिप वाले मार्क से ऐसे मिला लेना है। यहाँ से ही आगे स्लिट्स की फोल्डिंग के लिए भी हम मार्जिन को मार्क कर लेंगे। तो ऐसे हमारी कुर्ती की मार्किंग हो चुकी है। अब हमने यहाँ से ना तीरा एक पैर डाउन कर लेना है। आगे से सीधा ही रहेगा, यहाँ से एक पैर डाउन हो जाएगा इस तरीके से। ऐसे तीरा डाउन करने से क्या होता है, शोल्डर की फिटिंग अच्छी आती है और नेक कभी भी पीछे की तरफ नहीं गिरता। तो ऐसे हमें अपना तीरा यहाँ से डाउन कर लेना है। अब हमें इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेना है। तो ये देखिए lining हमने ऐसे कट कर ली है। तो अब मैं आपको बताती हूँ कि आपने lining के अकॉर्डिंग कुर्ती कैसे कट करनी है। तो ये मेरा कुर्ती वाला फैब्रिक है, इसे भी मैंने ऐसे फोर साइड में फोल्ड करके रख लिया है। इसमें हमारी फ्रंट और बैक एक साथ ही कट जाएगी। इसे इस तरीके से आपने प्रेस करके सेट करके बिठा लेना है। उसके ऊपर हमने lining को इस तरीके से सेट करके रख लेना है, बिल्कुल इसके बराबर बराबर। तो ऐसे मैंने lining को बिल्कुल कुर्ती के ऊपर ना सेट करके रख लिया है। अब हम lining के बराबर कुर्ती को भी कट कर लेंगे।
तो यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया था कि कुर्ती हमें 48 इंचज़ की रेडी करनी है तो दो इंच ना हम यहाँ से lining से ज़्यादा लेंगे कुर्ती। इस तरीके से नीचे की तरफ हमने दो इंच मार्क कर लेना है। तो इतनी तो हमें कुर्ती रेडी करनी है। अब ये जो नीचे का दो इंच है ना, ये हमारे पास कुर्ती की फोल्डिंग का मार्जिन हो गया। तो नीचे से हम कुर्ती वाले फैब्रिक को कट नहीं करेंगे। तो ऐसे हमारी ये lining वाली kurti cutting हो गई है। ये देखिए, बिल्कुल lining के बराबर। अब हमने क्या करना है, फ्रंट के आर्म होल की कटिंग करनी है। तो उसके लिए ना हम बैक वाली lining को और कुर्ती में से बैक वाले पार्ट को ना निकाल लेंगे। तो ऐसे हमने कुर्ती की फ्रंट और बैक को भी अलग कर लिया है और lining की भी फ्रंट और बैक को अलग कर लिया है। ये दोनों की फ्रंट साइड है, कुर्ती की भी और lining की भी। अब हमने यहाँ से ना इसकी आर्म होल की कटिंग कर लेनी है।
तो ऐसे हमारी इस कुर्ती की कटिंग हो गई है। तो अब हम इसकी स्लीव्स कट कर लेते हैं। तो बाकी बचे हुए फैब्रिक को ऐसे मैंने फोर साइड में फोल्ड करके रख लिया है। इससे हमारी दोनों स्लीव्स एक साथ ही कट जाएंगी। मैं इस स्लीव्स पे lining नहीं लगा रही हूँ। अगर आप lining लगाना चाहते हैं तो आप यही वाली मार्किंग पहले lining पे करेंगे। तो अब हमें सबसे पहले स्लीव की लेंथ को मार्क करना है। तो स्लीव की लेंथ हम इस तरीके से ऊपर की तरफ इंची टेप को रखेंगे और नीचे की तरफ इसकी लेंथ को मार्क कर लेंगे। तो मैंने इसकी लेंथ जो है ना वो अठारह इंच रेडी करनी है। अठारह इंच को हम इस तरीके से सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो नीचे हमारे पास ये दो इंच का फोल्डिंग का मार्जिन आ गया। अब हमने ना ऊपर की तरफ आर्म होल के लिए मार्क करना होता है, जो ऊपर से लगभग ढाई या तीन इंच पे होता है। नॉर्मल स्टैंडर्ड साइज़ की कुर्ती के लिए आप ढाई भी कर सकते हैं, तीन भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे तीन इंच मार्क कर रही हूँ। अगर कुर्ती का साइज़ कम है तो आप यही वाली मार्किंग ढाई इंच पे करें। तो ऐसे हम तीन इंच को ना सीधा सीधा मार्क कर लेंगे। तो अब हमें इसी वाली मार्किंग के ऊपर ना आर्म होल की मार्किंग करनी होती है। उसके लिए एक फार्मूला होता है, जो चेस्ट का रेडी साइज़ होता है ना हमारे पास, उसे हमने फाइव से डिवाइड करना होता है। जो भी हमारे पास आंसर आता है उसे हमने यहाँ पे मार्क करना है। तो कुर्ती के लिए हमारे पास चेस्ट का रेडी साइज़ था चालीस इंच। चालीस को अगर हम फाइव से डिवाइड करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा आठ इंच। तो आठ इंच को ना हमने यहाँ पे ऐसे मार्क कर लेना है। अगर आप इसी फार्मूले के साथ आर्म होल की मार्किंग करेंगे ना तो आपकी जो स्लीव है ना वो बिल्कुल परफेक्ट चढ़ेगी कुर्ती पे, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी आपको। तो ऐसे हमने यहाँ पे गोलाई में मार्क करना है स्लीव के आर्म होल के लिए। तो अब हम स्लीव की मोहरी का मार्क करेंगे। तो जो आजकल खुली स्लीव चल रही है ना, ये हमने वही रेडी करनी है। तो इसकी जो मोहरी है वो मैं सात इंच रख रही हूँ। तो सात इंच को ना हमने इस तरीके से यहाँ पे मार्क कर लेना है। अब हम ये मोहरी वाले मार्क को आर्म होल वाले मार्क से इस तरीके से मिला देंगे। तो यहाँ से अब हम एक्स्ट्रा मार्जिन को भी ऐसे ही मार्क कर लेंगे। तो ऐसे हमने एक्स्ट्रा मार्जिन को भी मार्क कर लिया है। अब हम इसे अपनी मार्किंग के साथ साथ कट कर लेते हैं।
तो ऐसे हमारी ये स्लीव की कटिंग हो गई है। अब हमने इसके फ्रंट के आर्म होल की कटिंग करनी है। जैसे कुर्ती पे अलग से कटता है ना फ्रंट का आर्म होल, वैसे ही स्लीव पे भी कटता है। तो इस तरीके से उसकी मार्किंग होती है। यहाँ से ना आधा इंच डाउन हमने ऐसे राउंड में मार्क करना है यहाँ से। अब हमने ना दोनों स्लीव्स के फ्रंट वाले पार्ट को इस तरीके से उठा लेना है ऊपर की तरफ से। ये दोनों बैक वाले पार्ट हो गए और ये दोनों फ्रंट वाले। तो अब हमने यहाँ से ना इन दोनों की कटिंग कर लेनी है। तो ऐसे हमारे ये दोनों स्लीव्स के फ्रंट के आर्म होल कट चुके हैं। तो ये हमारी lining वाली कुर्ती और उसकी स्लीव्स की कटिंग हो गई है। तो आई होप आपको मेरे ये टिप्स समझ में आ गए होंगे और आपके बहुत ही काम भी आएंगे। तो मेरी ऐसी ही यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो अगर आपको मेरे ये कटिंग के टिप्स अच्छे लगे हों तो वीडियो को लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.